तो हाय फ्रेंड्स, नमस्कार है आप सभी का। और आज हम लोग बात करने वाले हैं geography honours BA semester three का मेजर पेपर फोर, और इसमें आपको पढ़ना है मानव और अधिवास भूगोल, ठीक है। तो जिनका भी पढ़ना है ह्यूमन एंड सेटलमेंट geography, ठीक है, semester 3 में मेजर पेपर 4 में, तो उन सभी के काम में आएगा। प्रणाम प्रणाम, शंख बज रहा है तो प्रणाम करना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो जिनका भी है उन सभी के काम में देगा, जैसे Ranchi University, एनपीयू यूनिवर्सिटी, और अगर आप झारखंड के बाहर से हैं, ठीक है, लेकिन अगर आपका सब्जेक्ट ये है ह्यूमन एंड सेटलमेंट geography, तो डेफिनेटली आपका भी काम देगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, ये आपका प्रोफेसर नोट्स है, तो जो लोग खरीदे नहीं है खरीद लीजिएगा, पैंतीस रुपया दाम है, ठीक है। हालांकि मैं यहाँ पे syllabus और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर दोनों में बताऊंगा हिंदी में, ठीक है। चलिए देखते हैं, syllabus पहले जानिए क्या क्या पढ़ना है आपको। तो syllabus तो हमने जान लिया टॉपिक, और ये आपको पढ़ने हैं यहाँ पे। देखिए, पहला ये टॉपिक पढ़ना है इंट्रोडक्शन, ठीक है, define human geography, major themes, ठीक है, contemporary relevance, world migration pattern, ये सारी चीज़ें पढ़नी है, unit one, unit two, unit three और यूनिट फाइव, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। अब देखते हैं यहाँ पे डायरेक्टली हम क्वेश्चन, ठीक है। तो जिनके पास गेस पेपर नहीं है, आई रिपीट, आप लोग एक बार खरीद लीजिएगा, क्योंकि ऑफलाइन पढ़िएगा, ठीक है। ऑनलाइन तो मैं दे ही दूंगा आपको PDF, फिर भी आप लोग ऑफलाइन पढ़िएगा ताकि ऑफलाइन में आके ख़राब ना हो, ठीक है। और जब आपके पास ऑफलाइन नहीं हो अवेलेबल, तब आप इसका यूज कीजिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आपका क्वेश्चन का पैटर्न, आपका 75 मार्क्स का एग्जाम होगा, इसमें 1 मार्क्स वाले 5 क्वेश्चन आएंगे, 5 मार्क्स वाले 2, ये हो जाएगा ग्रुप ए 15 मार्क्स का, ठीक है। और ग्रुप बी रहेगा आपका 60 मार्क्स का, जिसमें आपके 15 मार्क्स वाले टोटल 6 क्वेश्चन आएंगे और किन्हीं 4 को आपको बनाना होगा, ठीक है। 75 में से 30 नंबर लाना होगा पास के लिए, 3 घंटा टाइमिंग रहेगा। तो यहाँ पे एक नंबर या क्वेश्चन देखिए, सबसे पहले 1 मार्क्स वाले 5, इसके लिए आपके टोटल लगभग पैंतालीस क्वेश्चन के आसपास दिया गया, 45-50 के आसपास, ठीक है, 1 मार्क्स वाले, ठीक है। यहाँ पे उसके बाद आपको जो आता है 1 मार्क्स के बाद आता है आपका शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन, जो कि आपके 5 मार्क्स वाले 2 आएंगे। इसमें से देखिए पहला क्वेश्चन है शॉर्ट आंसर टाइप में, मानव भूगोल से आप क्या समझते हैं, what do you mean by human geography, ठीक है। तो मानव भूगोल से आप क्या समझते हैं, पहला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे। और दूसरा क्वेश्चन है प्रवासन या देशांतरण का अर्थ स्पष्ट करें, ठीक है, प्रवासन या देशांतरण का अर्थ स्पष्ट करें। नेक्स्ट अब आते हैं आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, यानी कि 15 मार्क्स वाले। इसमें हमारा पहला क्वेश्चन देखिए, और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पहला, मानव भूगोल को परिभाषित कीजिए तथा मानव भूगोल के उद्देश्य को समझाइए, ठीक है। Define human geography and explain its aim, ठीक है। मानव भूगोल क्या है पहले ये बताना है, फिर आपको बताना है कि मानव भूगोल <clears throat> का मेन उद्देश्य क्या है, एम क्या है, ठीक है। नेक्स्ट, यही क्वेश्चन को दोबारा या दूसरे ढंग से पूछा जा सकता है कि मानव भूगोल चंचल मानव एवं स्थिर जो नहीं होता है उसको बोलते हैं अस्थिर, यानी कि हमेशा यहाँ वहाँ मूव करते रहता है, ठीक है। मानव भूगोल चंचल मानव एवं अस्थिर पृथ्वी के बीच परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है, व्याख्या कीजिए। ये एक परिभाषा है, इसी परिभाषा को एक्सप्लेन करना है। या फिर डायरेक्टली पूछ ले कि मानव भूगोल का अर्थ स्पष्ट करें और मानव भूगोल की विशेषताओं को लिखें, तब भी आप इसका आंसर सेम टाइप से कीजिएगा, ठीक है। और प्रोफेसर यार पानी पी लेते हैं थोड़ा सा। प्रोफेसर रेटजेल, कुमारी सेम्पल, इन दोनों का उल्लेख करना है क्योंकि मानव भूगोल में अक्सर इनका नाम बहुत ऊंचे स्तर पर लिया जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय प्रवास का अर्थ स्पष्ट करें। अंतर्राष्ट्रीय प्रवास मतलब जब आप, जैसे मैं भारत का निवासी हूँ, अब जाके बैठ जाऊँगा चाइना में, ठीक है, और चाइना में तो वो हो गया अंतर्राष्ट्रीय प्रवास, ठीक है। हालांकि पाकिस्तान में जाके बैठ जाऊँगा, <laughs> नहीं यार, अपना देश अपना देश होता है, दूसरा देश जाएंगे घूमने के लिए ना, अपना देश जो सुकून देगा ना वो कहीं नहीं देगा। नेक्स्ट है आपका विश्व के विभिन्न सांस्कृतिक प्रदेशों की विवेचना करें। Describe various cultural region of the world. तो देखिए विश्व में बहुत सारी सभ्यताएं हैं, ठीक है, बहुत सारे का अपना अपना कल्चर है, उन सब के बारे में थोड़ा थोड़ा यहाँ पे आपको लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, और विशेष रूप से आप हिंदू धर्म, मुसलमान, ठीक है, मतलब सॉरी इस्लाम धर्म, फिर आपका यहूदी धर्म, ईसाई धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, सभी धर्मों के बारे में बताइएगा क्या क्या वहाँ पे मर्यादा होती है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे प्रजाति क्या है, विश्व के प्रमुख प्रजाति समूहों के शारीरिक विशेषताओं का वर्णन करें, ठीक है। अगला है प्रजातियों का वर्गीकरण कीजिए तथा इनकी मुख्य विशेषताओं का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट देख लेते हैं, तो अगला है हमारा यहाँ पे विश्व की मानव प्रजाति का सकारण वर्गीकरण कीजिए, ठीक है। ये सभी आपके सेम टाइप के क्वेश्चन है, इसका आंसर आपका एक ही टाइप से होगा, ठीक है। क्वेश्चन आपका पूछने का तरीका अलग अलग हो सकता है। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत के प्रमुख प्रजातियों का वर्गीकरण कीजिए। उसी को मतलब वही क्वेश्चन है, उसी का हम एक दूसरा रूप इसको बोल सकते हैं।
नेक्स्ट देख लेते हैं तो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, और इस क्वेश्चन जितने भी हैं इन सभी को क्या करना है, सबसे पहले अपना कॉपी में नोट करना है, आंसर को पढ़ना है और इसका आंसर नहीं नोट करना है। आंसर नहीं नोट कीजिएगा, क्वेश्चन नोट कीजिएगा और आंसर को अपने शब्दों में घर पे लिखने का प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। और एग्जाम से एक दिन पहले तीन घंटा घर पे बैठ के अपना एग्जाम लिखिए, उसके बाद एग्जाम पे जाइए, डेफिनेटली आपका एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, ध्रुवीय प्रदेश की एस्किमो लोगों के जीवन की विशेषताओं को बताना है, ठीक है। एस्किमो कौन है, कहाँ पे रहते हैं, अपना जीवन कैसे जीते हैं, ये सारी चीज़ें आपको पता चलेंगी पढ़ने के बाद, ठीक है। उनकी अर्थव्यवस्था क्या है, कैसे खाते हैं, उनका व्यापार क्या है, ठीक है, ये सारी चीज़ें। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे क्वेश्चन है, ये सभी प्रजातियाँ हैं एस्किमो, बुशमैन। बुशमैन जनजातियों के आवास स्थल, अर्थव्यवस्था एवं समाज पर एक भौगोलिक वितरण दीजिए, ठीक है, कि कैसे डिफरेंट है, कैसे रहते हैं कल्चरल रूप से इन ये। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन। तो हमारा अगला क्वेश्चन कहाँ है जी, हम्म, क्वेश्चन है ग्रामीण बस्तियों के प्रकार बताना है और प्रतिरूप का वर्णन करना है, ठीक है। कितने प्रकार की ग्रामीण बस्तियां हैं, क्या-क्या वहाँ पे सुविधाएं होती हैं, क्या-क्या नई सुविधाएं होती हैं, ठीक है, क्या-क्या इम्प्रूव करने की आवश्यकता है, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगला हमारा नगरीय बस्तियों के प्रकार के बताइए तथा उनकी उपस्थिति उत्तरदायी कारकों को स्पष्ट कीजिए। यहाँ पे क्वेश्चन सही रूप से नहीं बनाया गया है। नगरीय बस्तियों के प्रकारों को बताइए तथा उनकी उपस्थिति के उत्तरदायी कारणों को स्पष्ट कीजिए। क्वेश्चन सही रूप से नहीं ये सेट किया गया। इस इंग्लिश में कि describe the type of urban settlement and explain the factors responsible for their extension, ठीक है। तो आपके बस ये कुछ क्वेश्चन थे इम्पोर्टेंट, और अंतिम क्वेश्चन आपके हैं। इसमें क्या पूछा गया है, इसमें पूछा गया है आपका कि कोटि आकार नियम की सविस्तार व्याख्या कीजिए तथा भारत अथवा उसके किसी एक भाग में इसके अनुप्रयोग का मूल्यांकन कीजिए। अगला है कोटि आकार नियम से आप क्या समझते हैं, भारत नगरों पर यह नियम कहाँ लागू होता है, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जो कि geography major paper four में पूछे गए हैं। और इसी तरह से मैं जितने भी मेरे पास हैं इंपॉर्टेंट नोट्स, गेस पेपर वगैरह, ठीक है, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, साथ ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सभी मैं आपको प्रोवाइड कर देता हूं। अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यह चैनल का पूरा का पूरा ग्रेजुएशन के लिए ही स्पेशल बनाया गया है, ठीक है।
और अगर झारखंड के हैं तब तो भाई भूल के भी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मतलब भूलिएगा तो आप ही का घाटा है, ठीक है। फ्री में सब कुछ है, एक भी रुपया कहीं से आपको फीस नहीं लिया जाएगा, हर चीज़ फ्री में अवेलेबल है, ठीक है। बाकी जो लोग गेस पेपर नहीं खरीदते हैं खरीद लीजिएगा। अगर आप आउट ऑफ झारखंड के हैं तो पीडीएफ वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। हालांकि सब कोई कर सकता है, लेकिन जिनके पास ऑफलाइन अवेलेबल है तो पैंतीस रुपया लगा के खरीद लीजिएगा, ठीक है। ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, जल्दी ही मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बाकी सभी सब्जेक्ट्स का प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ। Okay bye, take care.